नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर सुमित प्रजापति आप सभी का Shivatwa Ayurveda यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल होंगे। आज का जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो हमारा लेक्चर होगा वो होगा OSTEO ARTHRITIS पे। तो चलिए बिना किसी देर के हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके Introduction की बात करते हैं। So it is a most common form of arthritis. Joint disorder में स्पेसिफिक होता है arthritis, यानी कि जॉइंट के अंदर किसी भी प्रकार का इन्फ्लामेशन होना, जॉइंट के अंदर किसी भी प्रकार का इन्फ्लामेशन की जो कंडीशन होती है उसको हम arthritis बोलते हैं। और जो OSTEO ARTHRITIS होता है वो मोस्ट कॉमन फॉर्म होती है arthritis में। Predominantly a disease of old age but no age is exempt, यानी कि जनरली ये कंडीशन जो होती है ये ओल्ड एज में होती है, जब पेशेंट मोर देन 40 या फिर 50 ईयर की एज में पहुंचता है तब जाके पेशेंट को ये कंडीशन डेवलप होती है। लेकिन कभी कभार ये जरूरी नहीं है, जो अर्ली एज में होते हैं पेशेंट उनमें भी ये चीज देखने को मिल सकती है। So no age is exempt. Caused by mainly wear and tear of the joints. Wear and tear क्या होता है कि मान लीजिए जॉइंट के ऊपर किसी भी टाइप का ट्रॉमा हुआ या फिर आ, कोई भी टाइप का इन्फेक्शन हुआ तो एक तरीके से जॉइंट में टीयरिंग होगी, यानी कि उसको डैमेज होगा। फिर वो वापस डैमेज को कंपेंसेट करने के लिए हमारी बॉडी उसको आ, वापस ठीक करेगी, इसका मतलब वियर हुआ। तो टीयर एंड वियर जब ये कंटिन्यूअस प्रोसेस चलती रहती है उस वजह से OA वाली कंडीशन डेवलप होती है। And OA forms about 25 to 35% of joint diseases seen in clinical practice. यानी कि जब हम क्लिनिकल प्रैक्टिस करते हैं तो 25 से 35% केसेस जो जॉइंट डिसऑर्डर्स के होते हैं वो मैक्सिमम OSTEO ARTHRITIS के देखने को मिलते हैं। अब हम इसके कॉजेज की बात करें कि ये किन किन वजह से होता है, तो सबसे मेन कॉज होता है एजिंग, यानी कि more than 50 years of age के जो लोग होते हैं उनके अंदर ये बीमारी ज्यादा देखने को मिलती है। So ageing is main cause. Then obesity and diabetes mellitus. Obesity क्यों? क्योंकि जब ओबेसिटी होती है तो पेशेंट का भार बढ़ता है, भार बढ़ता है तो वेट बियरिंग जॉइंट्स के ऊपर प्रेशर बढ़ता है और प्रेशर बढ़ता है तो वियर एंड टीयर वाली कंडीशन ज्यादा डेवलप होती है। एंड डायबिटीज मेलाइटस क्यों? क्योंकि जब शुगर लेवल बहुत ज्यादा होता है, एक्सेसिव अमाउंट के अंदर ब्लड शुगर देखने को मिलती है, तो उससे क्या होता है कि जो भी कार्टिलेजेस होती हैं उनमें डिस्ट्रक्शन वाली कंडीशन देखने को मिलती है, वो कार्टिलेज डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसकी वजह से भी OSTEO ARTHRITIS की कंडीशन देखने को मिलती है। इसके अलावा प्रीवियस जॉइंट ट्रॉमा हो कि बचपन में या फिर आ, कोई पुरानी इंजरी हो जो कि आ, किसी जॉइंट के को इन्वॉल्व कर रही हो और उसके अंदर जब वापस किसी तरीके का कोई ट्रॉमा होता है या फिर कुछ सालों बाद में क्या होती है कि ये कंडीशन ज्यादा देखने को मिलती है। Then एबनॉर्मल जॉइंट मैकेनिक्स होती है कि मान लीजिए कोई भी कंजेनाइटल डिफॉर्मिटी की वजह से जो जिस तरीके से जॉइंट को मूवमेंट करना चाहिए उस तरीके से प्रॉपर मूवमेंट नहीं कर पा रहा हो, या फिर कोई भी टाइप की अ, ऐसी डिफॉर्मिटी हो जो कि उसको जो जॉइंट होता है उस जॉइंट को प्रॉपर रूप से मूव नहीं करने दे रही हो, तो भी ये कंडीशन डेवलप हो सकती है। इसके अलावा ऑक्यूपेशन कॉजिंग एक्सेसिव बेंडिंग और ओवर स्ट्रेन और हाइपर मोबाइलिटी ऑफ जॉइंट, या फिर ऐसे कोई पेशेंट जो होते हैं वो ऐसी जॉब के अंदर ज्यादा इन्वॉल्व रहते हैं जिसमें पेशेंट को बहुत ही ज्यादा बेंड होना पड़ रहा है, या फिर पेशेंट के जॉइंट्स के ऊपर ओवर स्ट्रेन लग रहा हो यानी कि बहुत ज्यादा खिंचाव उत्पन्न हो रहा हो, या फिर जॉइंट्स की हाइपर मोबाइलिटी हो यानी कि जॉइंट्स जो हैं वो एक्सेसिव अमाउंट के अंदर मूवमेंट कर रहे हो। तो या तो बहुत बेंडिंग हो या ओवर स्ट्रेन हो या फिर बहुत ही ज्यादा हाइपर मोबाइल हो, तो, तो इस वजह से ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन डेवलप हो सकती है। इसके अलावा हेरिडिटी भी एक कॉज होता है कि मान लीजिए अगर हमारे मदर या फिर फादर, फादर को आ, कोई भी टाइप की अगर OA की डिफॉर्मिटी हो तो हमारे अंदर भी उसके होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अब हम इसकी Pathology की बात करते हैं। तो Pathology में हमें सबसे पहले ये भी देखना जरूरी है कि एक हेल्दी जॉइंट के अंदर क्या-क्या चीजें देखने को मिलती है। लाइक मान लीजिए ये कोई भी एक हेल्दी साइनोवियल जॉइंट है। साइनोवियल जॉइंट का क्या मतलब होता है कि ऐसा जॉइंट जिसके चारों ओर साइनोवियल कैप्सूल होता है और उस कैप्सूल के अंदर साइनोवियल फ्लूइड भरा होता है। तो साइनोवियल जॉइंट के अंदर ये साइनोवियल फ्लूइड है और ये बोन है। बोन के जो पार्ट जो कि एक दूसरे से जुड़े होते हैं उनको ये जो होते हैं ये कार्टिलेजेस कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? कार्टिलेजेस कहलाते हैं। और इनके बीच तो कार्टिलेजेस क्या करती है, इन दोनों बोन्स को आपस में रगड़ने से बचाती है और मूवमेंट्स को स्मूथ बनाती है, जिसकी वजह से हमारे जॉइंट्स जो होते हैं वो आसानी से मूवमेंट कर सकते हैं। तो क्या क्या चीजें देखने को मिलती है? साइनोवियल मेम्ब्रेन देखने को मिलती है, इसके अंदर साइनोवियल फ्लूइड भरा होता है। साइनोवियल फ्लूइड जो होता है इसकी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है, एक लुब्रिकेशन का काम करता है। और जो ये कार्टिलेजेस होती है ये आप ये इस बोन और इस बोन को आपस में रगड़ने से बचाती है और इसकी मूवमेंट को फ्लेक्सिबल करती है। तो ये एक हेल्दी जॉइंट की कंडीशन होती है। हेल्दी जॉइंट की कंडीशन के बाद में अब हम इसकी Pathology में देखें तो normal hyaline articular cartilage consist of chondrocyte, यानी कि ये जो हाइलाइन कार्टिलेज जो मैंने आपको बताई कि दो बोन्स के बीच की जो ये हाइलाइन कार्टिलेज होती है ये किससे बनी हुई होती है, ये कॉन्ड्रोसाइट से बनी हुई होती है। इसके अलावा cartilage remains stable with active degeneration and regeneration in equilibrium, यानी कि इसका क्या मतलब होता है कि इस कार्टिलेज में इक्वल uh, अमाउंट में तो डीजनरेशन होता है और इक्वल अमाउंट में ही रीजनरेशन होता है। इस वजह से इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो स्टेबल होती है, ये न घटती है न बढ़ती है। यानी कि मान लीजिए इन कार्टिलेज में कॉन्ड्रोसाइट्स, ये कार्टिलेज जो होती है वो कॉन्ड्रोसाइट से बनी हुई होती है, तो मान लीजिए कि दो कॉन्ड्रोसाइट्स इसमें डीजनरेट हुई तो वापस ही दो कॉन्ड्रोसाइट रीजनरेट भी होगी। तो इस तरीके से इनमें इक्विलिब्रियम बना रहता है। Then chondrocyte secrete numerous matrix metalloproteinases which destroy cartilage and proteoglycans which repair cartilage. यानी कि ये कॉन्ड्रोसाइट्स जो होती है ये ऐसे टाइप के कुछ मेटालोप्रोटीनेज एंजाइम सिक्रेशंस करती है जो कि इस कार्टिलेज को तो तोड़ने का काम करते हैं, यानी कि डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं, और कुछ ये ही जो कार्टिलेजेस होती हैं, कॉन्ड्रोसाइट्स होती है, ये प्रोटियोग्लाइकन्स का भी सिक्रेशन करती है जो कि इस टूटी हुई कार्टिलेज को वापस रिपेयर करने का काम करती है। तो ये एक तरीके से इसकी नॉर्मल फिजियोलॉजी हुई। In OA there is excessive degeneration than regeneration. जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया था कि हेल्दी कंडीशन के अंदर क्या होता है कि डीजनरेशन की प्रोसेस जो होती है वो रीजनरेशन की प्रोसेस से इक्विलिब्रियम रखती है। यानी कि मान लीजिए दो कॉन्ड्रोसाइट अगर डीजनरेट हुई तो दो कॉन्ड्रोसाइट वापस रीजनरेशन होती है। लेकिन OA की कंडीशन में क्या होता है, डीजनरेशन प्रोसेस एक्सेस अमाउंट में देखने को मिलता है, यानी कि दो की जगह पांच कॉन्ड्रोसाइट जो होगी वो डीजनरेट होगी, लेकिन रीजनरेशन पावर इसकी उतनी ही रहती है या फिर कम होती है। इसी वजह से ये कार्टिलेजेस जो होती है उनके अंदर डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। Synovial macrophages activates after any kind of stimulation. मान लीजिए किसी भी टाइप का कोई ट्रॉमा हुआ, इंफेक्शन हुआ, तो उस वजह से क्या होता है कि इस साइनोवियल फ्लूइड के अंदर जो भी मैक्रोफेजेस होती है वो मैक्रोफेजेस जो होती है वो एक्टिवेट हो जाती है, और एक्टिवेट होने से फिर ये क्या करेगी, इंफ्लामेटरी रिएक्शन स्टार्ट करेगी। इंफ्लामेटरी रिएक्शंस ऑकर्स होती है क्योंकि मैक्रोफेजेस एक्टिवेट हो चुकी है तो इंफ्लामेटरी रिएक्शन ऑकर होगी and releases of different pro inflammatory cytokines like interleukin one and TNF alpha. तो ये चीजें क्या करेंगी, उस इंफ्लामेटरी कंडीशन को और ज्यादा वर्स करेगी। अब धीरे धीरे वर्स कर देगी, तो जो पहले स्लाइड में नॉर्मल साइनोवियल जॉइंट था अब ये OSTEO ARTHRITIS की कंडीशन डेवलप कर चुका है। यानी कि cytokine stimulate synoviocytes to produce protease enzymes that resulting into destruction of the articular cartilage. यानी कि जो मैंने आपको बताया था कि किसी भी टाइप के स्टिमुलेशन से मैक्रोफेजेस जो होती है वो एक्टिवेट होती है। ये मैक्रोफेजेस जब एक्टिवेट होती है तो साइटोकाइंस रिलीज करती है, और साइटोकाइंस जो होते हैं वो इंफ्लामेटरी कंडीशन को और वर्स करते हैं, और इस साइनोवियल मेम्ब्रेन को जो बनाने वाली साइनोवियोसाइट्स होती है उनको कुछ प्रोटीएज एंजाइम रिलीज करने के लिए स्टिमुलेट करती है। और जैसे कि नाम से पता चल रहा है, प्रोटीएज एंजाइम क्या करेगा, प्रोटीन का डिग्रेडेशन करेगा, यानी कि प्रोटीन कौन सी, ऐसी प्रोटीन जो कि कार्टिलेज का फॉर्मेशन करती है, तो उस प्रोटीन का जब डिग्रेडेशन करेगा तो कार्टिलेज का भी डिस्ट्रक्शन होने लग जाएगा, यानी कि कार्टिलेज जो होगी वो अब प्रॉपर कंडीशन में डेवलप नहीं होगी, उसका डीजेनरेशन जो होगा वो एक्सेस अमाउंट में देखने को मिलेगा। Then cytokines also, also stimulates osteocytes to convert into osteoblasts to compensate the destruction of cartilages and leads to subchondral sclerosis and osteophytes. यानी कि इसका क्या मतलब है कि अब क्योंकि इन्फ्लामेशन की वजह से जो कार्टिलेजेस हुए वो खत्म हो चुकी है, उनका डीजनरेशन हो चुका है, तो उनके डीजनरेशन को कंपेंसेट करने के लिए हमारी बॉडी क्या करती है, कुछ कुछ जो साइटोकाइंस होते हैं हमारी बॉडी में वो उस ऑस्टियोसाइट्स को स्टिमुलेट करते हैं। ये ऑस्टियोसाइट्स क्या करते हैं, फिर इस कार्टिलेज के डीजनरेशन को कंपेंसेट करने के लिए ये बोन्स की ओवरग्रोथ कराते हैं, बोन्स की ओवरग्रोथ कराते हैं जो कि ऑस्टियोफाइट्स के रूप में डेवलप होते हैं, ऑस्टियोफाइट्स बनाते हैं। और ये ऑस्टियोफाइट्स जो होते हैं ये सब कॉन्ड्रल स्क्लेरोसिस के रूप में दिखते हैं, यानी कि कि यानी कि कार्टिलेज के पार्ट, यानी कि बोन के जो सबसे डिस्टल पार्ट होता है उस डिस्टल पार्ट के ठीक नीचे, ठीक नीचे जो होती है कैल्सिफिकेशन बहुत ही ज्यादा देखने को मिलता है। बोन जो होती है वो इस साइड में यानी कि डिस्टल पार्ट पे बहुत ही ज्यादा हार्ड होने लग जाती है, उस कंडीशन को ही हम सब कॉन्ड्रल स्क्लेरोसिस बोलते हैं। और बोन जो होती है वो ओवरग्रोथ करने लग जाती है, इस ओवरग्रोथ को ही हम ऑस्टियोफाइट बोलते हैं। तो ऑस्टियोफाइट क्यों हुआ, ऑस्टियोफाइट का डेवलपमेंट क्यों हुआ, ये जो ऑस्टियोफाइट्स जो आगे बनने लग जाते हैं, ओवरग्रोथ होने लग जाती है, वो क्यों होती है, क्योंकि डीजेनरेटिव कार्टिलेजेस जो होती है उनको कंपेंसेट करने का काम करती है। इसके अलावा bone turnover is less than cartilage turnover, यानी कि बोन का जो टर्नओवर मींस के बोन का जो डीजनरेशन होता है वो डीजनरेशन उस अमाउंट में नहीं हो पाता है जिस अमाउंट के अंदर या जिस स्पीड से कार्टिलेज का डीजनरेशन होता है, यानी कि कार्टिलेज का डीजनरेशन एक्सेस अमाउंट में होता है और बोन का डीजनरेशन कम अमाउंट में होता है। इसी वजह से ऑस्टियोफाइट्स भी बहुत ही ज्यादा डेवलप होने लग जाती है। और देखें तो lubricating mechanism of joint is impaired, क्योंकि कार्टिलेज पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है और साथ ही साइनोवियल मेम्ब्रेन के अंदर इंफ्लेमेटरी कंडीशन देखने को मिलती है। इसी वजह से जो साइनोवियल फ्लूइड होता है, ये साइनोवियल फ्लूइड की इसके अंदर कमी देखने को मिलती है, जिससे की वजह से लुब्रिकेशन जो होता है वो भी कम होता है, यानी कि जॉइंट्स जो होंगे वो आपस में रगड़ने लग जाएंगे, रगड़ेंगे तो बहुत ही ज्यादा पेनफुल कंडीशन डेवलप होगी। Normal surface matrix is lost resulting in exposure and fibrillation of the cartilage fibres. यानी कि जो मान लीजिए ये बोन है, ये बोन को पहले क्या था कि कार्टिलेज जो थी वो कवर करके रख रही थी, जिसकी वजह से इसके जो डिस्टल पार्ट थे वो दूसरे बोन के डिस्टल पार्ट से एक्सपोज नहीं हो रहे थे। लेकिन अब क्योंकि कार्टिलेज पूरी खत्म हो चुकी है तो एक बोन का पार्ट दूसरी बोन के पार्ट से एकदम नियर कांटेक्ट में रहता है, जिसकी वजह से ये आपस में एक्सपोज होती रहती है और कार्टिलेज फाइबर्स जो होते हैं उनके अंदर फिब्रिलेशन देखने को मिलता है, यानी कि वो बहुत ही जैसे तार तार रूप में देखने को मिलते हैं। Then cartilage undergoes calcification. Cartilage जो होती है वो इतनी कैल्सिफाइड नहीं होती है, बहुत ही सॉफ्ट स्ट्रक्चर होती है, गद्देदार स्ट्रक्चर होती है, जिसकी वजह से बोन्स जो होती है वो आपस में रगड़ नहीं खाती है। लेकिन अब क्योंकि कार्टिलेज का डीजनरेशन हो गया है और उसको कंपेंसेट करने के लिए मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था कि ऑस्टियोफाइट्स जो होती हैं वो अपनी रीजनरेशन पावर को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से अब कार्टिलेज में भी कैल्सिफिकेशन देखने को मिलता है, यानी कि जो भी बची खुची कार्टिलेजेस होती हैं वो भी कैल्सिफाइड हो जाती है। And exposed weight bearing bones जो होती हैं that undergoes eburnation, यानी कि जो एक्सपोज्ड बोन होती है, यानी कि कार्टिलेज जिनकी खत्म हो चुकी होती है, वो इबरनेशन की कंडीशन में देखने को मिलती है, यानी कि आपस में एक दूसरे से टकराने की कंडीशन में देखने को मिलती है। इनकी जो सरफेस होती है वो बहुत ही रफ कंडीशन में देखने को मिलती है। And osteophytes grows at the margins of articular bones, यानी कि मैंने बताया था कि ऑस्टियोफाइट्स जो होते हैं वो कार्टिलेज के डीजनरेशन को कंपेंट करने, कंपेंसेट करने के लिए एक्सेस अमाउंट में रीजनरेशन करते हैं। इसी वजह से ऑस्टियोफाइट्स डेवलप होते हैं। कहाँ डेवलप होते हैं? At the margins of articular bones, यानी कि जो भी ये आर्टिकुलर बोन्स हैं जिसके बीच में जॉइंट है, इस जॉइंट की जो बोन्स होती हैं इनके मार्जिन्स पे ऑस्टियोफाइट्स डेवलप देखने को मिलते हैं, ऑस्टियोफाइट्स डेवलप होते हैं। अब हम इस डायग्राम से देखते हैं कि सीवियरिटी कैसी होती है। ये एक हेल्दी जॉइंट है, देन हेल्दी जॉइंट में धीरे धीरे OA की कंडीशन डेवलप होती है, OA की कंडीशन डेवलप होती है तो अब ये कार्टिलेज जो है वो धीरे धीरे डीजनरेटिव प्रोसेस में देखने को मिल रही है और ये ऑस्टियोफाइट्स हल्के से डेवलप देखने को मिल रहे हैं। इसके अंदर कोई भी ऑस्टियोफाइट्स नहीं दिख रहा है, लेकिन एक यहाँ ऑस्टियोफाइट्स है एंड धीरे धीरे एक यहाँ ऑस्टियोफाइट्स भी बन रहा है। एंड ये जो है ये कॉन्ड्रोसाइट्स का डीजनरेशन है, यानी कि कार्टिलेज का डीजनरेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। इस कंडीशन को हम माइल्ड कंडीशन बोलते हैं। फिर ये जो कंडीशन होती है और ज्यादा वर्स हो जाती है। अब पहले तो कार्टिलेज जो थी वो डीजनरेटिव प्रोसेस में थी, अब पूरा डीजनरेशन हो चुका है और इसका जो ये बोन होती है इस बोन का कुछ पार्ट जो है ये एक्सपोज होने लग जाता है, यानी कि यहाँ के इस पार्ट की जो कार्टिलेज है वो पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है, ऑस्टियोफाइट्स और भी ज्यादा डेवलप हो चुकी है और इसके बीच की जो ये मेनिस्कस होते हैं, जो भी ये कार्टिलेज होती है, इन कार्टिलेज का भी डीजनरेशन स्टार्ट हो चुका है। अब ये अगर कंडीशन या फिर इस कंडीशन में भी अगर Treatment नहीं किया जाए तो ये बहुत ही ज्यादा डिफॉर्मिटी कर देती है, बहुत ज्यादा डिफॉर्मिटी कर देती है, जिसकी वजह से बोन्स जो होती है वो ओवर एक्सपोज हो जाती है और इसके बीच के जो मेनिस्कस होते हैं वो एक्सेस अमाउंट में डीजनरेटिव प्रोसेस में चले जाते हैं और एक्सेस अमाउंट में ही ऑस्टियोफाइट्स का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। तो ये कंडीशन आप देख सकते हैं कि किस तरीके से minor, then mild, then moderate, then severe type की कंडीशन में OA जो होता है वो डेवलप होता है। अब हम इसके Sign & Symptoms की बात करते हैं कि OA के पेशेंट्स में हमें क्या-क्या Sign & Symptoms देखने को मिल सकते हैं, like knees, cervical spine, lumbar spine, hips, shoulder and DIP. DIP means distal interphalangeal joint, distal interphalangeal joints. जो डीआईपी जॉइंट्स होते हैं वो बहुत ही ज्यादा अफेक्टेड होते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली वेट बियरिंग जॉइंट्स यानी कि नी जॉइंट। तो कौन-कौन से जॉइंट्स इसमें ज्यादा, अ, अ, अफेक्टेड देखने को मिलते हैं, like knee joint, then cervical spine, then lumbar spine, then hips की जो बोन्स होती हैं वो, then shoulder की बोन्स होती है उनके अंदर, एंड डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट्स, हाथ के हाथ की जो डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट्स होती है उनके अंदर। डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट्स कौन से? ये वाले, ये जो सबसे एंड के पार्ट के जो जॉइंट्स होते हैं यानी कि ये, ये तो होते हैं इंटरमीडिएट फेलेंजियल जॉइंट्स या फिर प्रॉक्सिमल फेलेंजियल जॉइंट्स होते हैं, ये मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट्स कहलाते हैं ये वाले। लेकिन OA जो होता है वो डिस्टल फेलेंजियल जॉइंट्स, जैसे कि नाम से पता चल रहा है डिस्टल मतलब के बॉडी से दूर, तो बॉडी से दूर वाले जो हाथ के जॉइंट्स होते हैं यानी कि डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट्स होते हैं उनके अंदर ये OA की कंडीशन ज्यादा देखने को मिलती है। Then weight bearing joints like knee joints develop deformity, क्योंकि बहुत ही ज्यादा वेट, बॉडी का जो मैक्सिमम वेट होता है वो सीधे नी जॉइंट्स के ऊपर देखने को मिलता है, इसी वजह से इनके जो, अ, नी जॉइंट के अंदर जो OA होता है वो बहुत ही ज्यादा डिफॉर्मिटी डेवलप करता है। Then osteophyte formation at the DIP joint, DIP means distal interphalangeal joints, leads to formation of Heberden's nodes which may be painful sometimes. यानी कि ओवर द टाइम जब डिफॉर्मिटी या फिर OA की कंडीशन बहुत ज्यादा वर्स हो जाती है तो इस डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट यानी कि इस जॉइंट के अंदर ये नोड्स देखने को मिलती है, इन नोड्स को ही हेबर्डन नोड्स कहते हैं।
Vague pain and stiffness in knee joint after getting up from the sitting posture, यानी कि बहुत ही ज्यादा दर्द होता है लेकिन पेशेंट वो डिस्क्राइब नहीं कर पाता है कि उसको किस टाइप का दर्द हो रहा है। So vague pain and stiffness, यानी कि जोन जॉइंट्स जो होते हैं वो बहुत ज्यादा स्टिफ हो जाते हैं। कब होते हैं? After getting up from the sitting posture, यानी कि मान लीजिए पेशेंट एक बार बैठ चुका है, फिर थोड़ी देर बैठने के बाद में जब उसको हम खड़ा होने के लिए कहेंगे तो उसके जॉइंट्स इतने स्टिफ हो जाते हैं कि वो प्रॉपर तरीके से खड़ा नहीं हो सकता है, उसको डिफिकल्टी होती है खड़ा होने में और बहुत ही ज्यादा पेनफुल कंडीशन डेवलप होती है। Then cartilages are aneural, so it does not cause pain. क्यों? क्योंकि कार्टिलेज जैसे माना ये कह रहे हैं कि ए न्यूरल होती है, ए न्यूरल मींस कार्टिलेजेस के अंदर न्यूरॉन्स जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। एब्सेंट होने की वजह से उनके अंदर कोई भी टाइप के सेंसेशन भी नहीं जा पाते हैं। जब सेंसेशन नहीं जाएंगे तो पेन वाली कंडीशन नहीं होगी कार्टिलेज की वजह से। So pain arises from osteophytes, लेकिन पेनफुल कंडीशन तो देखने को मिलती है। तो वो क्यों देखने को मिलती है? क्योंकि ऑस्टियोफाइट्स की ग्रोथ होती है। ऑस्टियोफाइट्स मैंने बताया था कि मान लीजिए ये बोन है, बोन में जब OA की कंडीशन डेवलप होती है, बोन आपस में रगड़ खाती है, आपस में एक दूसरे से एक्सपोज होने लग जाती है, तो ऑस्टियोफाइट्स जो होते हैं वो ओवर ग्रोथ करने लग जाती है, ऑस्टियोसाइट्स जो होती है वो ओवर ग्रोथ करने लग जाती है, और आर्टिकुलर साइड की जो मार्जिन होती है वहां पे ये ओवरग्रोथ होती है, इसकी वजह से पेनफुल कंडीशन डेवलप होती है। Localised growth of intraosseous pressure, synovitis and periarticular structures की वजह से भी पेन जो होता है वो अराइज होता है, यानी कि पेनफुल कंडीशन डेवलप होता है। तो पेनफुल कंडीशन किस किस वजह से होती है? ऑस्टियोफाइट्स की ग्रोथ की वजह से, इंट्राओशियस प्रेशर की वजह से लोकल ग्रोथ होती है उस हिसाब से, साइनोवाइटिस की वजह से क्योंकि साइनोवियल मेम्ब्रेन में इंफ्लेमेटरी कंडीशन हो चुकी है, एंड पेरी आर्टिकुलर स्ट्रक्चर यानी कि आर्ट किसी भी आर्थरी मतलब के जॉइंट के चारों जो भी स्ट्रक्चर्स है उनकी वजह से भी पेनफुल कंडीशन डेवलप होती है। Then patient experience disability while walking down stairs and slope, यानी कि ये कहता है कि OA के जो पेशेंट्स होते हैं वो सीढ़ियां चढ़ने में या उतरने में या किसी भी स्लोप पे चढ़ने या उतरने में उनको बहुत ही ज्यादा पेनफुल कंडीशन डेवलप होती है। पेशेंट जो होता है वो थोड़ा नॉर्मल सीढ़ियां भी चढ़ उतर नहीं सकता है। टेंडरनेस और पेल्पेशन ऑफ जॉइंट, यानी कि जब भी हम पेशेंट के जॉइंट को पेल्पेट करेंगे, उसको हल्का सा भी दबाने की कोशिश करेंगे तो पेशेंट जो होगा वो बहुत ही ज्यादा टेंडरनेस की कंडीशन में देखने को मिलेगा। पेशेंट उस जॉइंट को हाथ तक नहीं लगाने देगा क्योंकि बहुत ही ज्यादा पेनफुल कंडीशन होती है। एंड क्रेपिटस में भी पैल्पेटेड अराउंड the joints. अगर हम आ, किसी मान लीजिए किसी भी जॉइंट में, स्पेसिफिकली नी जॉइंट के अंदर अगर OA की कंडीशन डेवलप हो रखी है और अगर हम उस नी जॉइंट के ऊपर एक हाथ रखते हैं और दूसरे हाथ से हम नी जॉइंट को मूवमेंट करवाते हैं तो हमारे जिस हाथ से हमने उस जॉइंट को टच करके रखा है तो हमारे हाथ के अंदर क्रेपिटस की साउंड्स जो होती है वो पेल्पेट होती है, यानी कि कट कट की आवाज, यानी कि क्रेपिटस की आवाज जो होती है वो हमें फील होती है। So crepitus may be palpated around the joints.
इसके अलावा अदर Sign & Symptoms क्या है कि जॉइंट इफ्यूजन या फिर एडिमा कैन बी सीन, यानी कि जॉइंट के चारों ओर हमें सूजन भी देखने को मिल सकती है। Genu varum and genu valgum may be present in severe OA. Genu varum and genu valgum क्या होता है कि जो, अ, OA की कंडीशन बहुत ज्यादा वर्स हो चुकी है तो जो नॉर्मल पोस्चर होता है एक पेशेंट का, अ, एक इंसान का जो नॉर्मल पोस्चर होता है वो नॉर्मल पोस्चर नहीं रहता है, जेनु वेरम या जेनु वेलगम की कंडीशन होती है। तो सबसे पहले है जेनु वेरम। जेनु वेरम जो मतलब के जो, अ, नी जॉइंट होता है उस नी जॉइंट में OA की कंडीशन की डेवलप की वजह से, अ, ये जो होते हैं आउटवर्डली, अ, मूवमेंट करने लग जाते हैं, आउटवर्डली ये, अ, मूव होने लग जाते हैं। एंड जेनु वेलगम की कंडीशन में क्या होता है कि ये इनवर्ड यानी कि मीडियल मूवमेंट करते हैं, यानी कि पेशेंट जब खड़ा रहेगा तो खड़ा रहेगा तो उसके जो नी जॉइंट्स होते हैं वो आउटवर्ड साइड में डेविएट होते हैं जेनु वेरम की कंडीशन में, एंड जेनु वेलगम में जो होता है उसके पेश-, उसके जो पेशेंट होते हैं उनका जो नी जॉइंट होता है वो इनवर्डली डेविएट होता है, मीडियली डेविएट होता है। तो इस कंडीशन को हम जेनु वेरम एंड जेनु वेलगम की कंडीशन बोलते हैं। अब हम Diagnosis की बात करते हैं कि हम किसी पेशेंट को कैसे बताएँगे कि ये OA का है या नहीं। तो सबसे पहले हम उसका सीबीसी करवाएँगे, सीआरपी करवाएँगे, आरए फैक्टर करवाएँगे ताकि हम डिफरेंशियल Diagnosis कर सकें या फिर ये पता कर सकें कि ये एक्यूट कंडीशन में डेवलप हुआ या फिर क्रॉनिक कंडीशन का है। Then हम इसका जो सबसे गोल्डन स्टैंडर्ड Diagnosis टेस्ट होता है वो होता है x ray, x ray of the affected joints. जब भी हम किसी, अ, जॉइंट का, OA वाले जॉइंट का अगर हम, अ, एक्सरे करवाते हैं तो हमें चार टाइप की कंडीशंस देखने को मिल सकती है। जरूरी नहीं है कि ये चारों की चारों डेवलप हो, लेकिन इन चार में से कुछ ना कुछ कंडीशंस हमें जरूर देखने को मिलेगी। वो क्या है? Loss. Loss means L means loss of joint space, O means osteophytes देखने को मिलेंगे, एस मींस सबकॉन्ड्रल स्क्लेरोसिस देखने को मिलेगा, एंड दूसरे एस का मतलब है सबकॉन्ड्रल सिस्ट्स देखने को मिलेगी। इसके अलावा एंटी सीसीपी यानी कि एंटी साइक्लिक सिट्रुलिनेटेड पेप्टाइड जो होते हैं इसका भी एक तरीके से हम टेस्ट करवा सकते हैं। ये जो कंडीशन होती है ये स्पेसिफिकली आरए से, अ, डिफरेंशियल Diagnosis करने में काम आती है, आरए से डिफरेंशियल Diagnosis करने में काम आती है एंटी सीसीपी। Then ESR करवा सकते हैं जो कि, अ, स्पेसिफिकली आरए, अ, या फिर गाउट की कंडीशन में हमें, अ, रेज्ड देखने को मिल सकता है। एंड जॉइंट एस्पिरेशन और आर्थ्रोस्कोपी करवा सकते हैं, यानी कि साइनोवियल फ्लूइड जो है उस साइनोवियल फ्लूइड का हम, अ, एस्पिरेट करेंगे और उसको जब हम माइक्रोस्कोपली चेक करेंगे तब उसके अंदर हमें क्या-क्या, अ, सेल्स या फिर, अ, डेब्रिस देखने को मिलता है, उससे हम पता कर सकते हैं कि पेशेंट जो है वो OA का है या फिर नहीं है। इसके अलावा अब हम देखते हैं कि, अ, नी जॉइंट का अगर OA है तो उसके एक्सरे में हमें क्या देखने को मिलेगा। मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया कि एक्सरे करवाते हैं तो क्या-क्या देखने को मिलता है। Loss, loss means loss of joint space, Osteophytes, subchondral sclerosis and subchondral cyst. तो जी ये एक्सरे देखते हैं, ये जो है ये एक नॉर्मल नी जॉइंट है, ये इसकी जो मार्जिन्स हैं वो एकदम शार्प मार्जिन्स है, जॉइंट स्पेस भी अच्छा खासा डेवलप हो रखा है, इसके जो बोन्स हैं वो एक दूसरे से टच में नहीं है। लेकिन ये एक arthritic joint, arthritic knee joint का एक्सरे है जिसके अंदर ये आप देख सकते हैं कि बोन का इरोजन्स देखने को मिल रहा है, जॉइंट स्पेस पूरा खत्म हो रखा है एंड सब कॉन्ड्रल स्क्लेरोसिस, जैसे मैंने आपको बताया था कि इसके जो कार्टिलेजेस होती है वो पूरी खत्म हो जाती है। खत्म होने की वजह से ऑस्टियोब्लास्ट जो या फिर ऑस्टियोक्लास्ट जो की एक्टिविटी होती है वो डेवलप बहुत ज्यादा एक्सेस अमाउंट में देखने को मिलती है। इसकी वजह से ये जो सब कॉन्ड्रल पार्ट होता है, यानी कि कॉन्ड्रोसाइट जहां पे पहले थी उसके ठीक नीचे वाला जो पार्ट होता है वहां पे कैल्सिफिकेशन देखने को मिलता है। इसी वजह से जो आप इस नॉर्मल एक्सरे में देख सकते हैं कि ये ज्यादा ओपेसिटी लिए हुए नहीं है, लेकिन ये पार्ट बहुत ही ज्यादा ओपेसिटी लिए हुए है। इसी कंडीशन को हम सब कॉन्ड्रल स्क्लेरोसिस बोलते हैं। और कुछ कुछ कंडीशन में सब कॉन्ड्रल सिस्ट भी डेवलप देखने को मिल सकती है, यानी कि बोन के सबसे डिस्टल पार्ट के ठीक नीचे कुछ सिस्ट्स भी डेवलप होती हुई देखने को मिल सकती है। इस एक्सरे के अंदर सिस्ट नहीं है, लेकिन कभी कभार कुछ पेशेंट्स के अंदर सिस्ट भी एक स्पेसिफिक मार्जिनल सिस्ट देखने को मिल सकती है। अब हम Treatment की बात करते हैं। स्पेसिफिकली एलोपैथिक्स जो डॉक्टर्स होते हैं वो क्या Treatment एडवाइस करते हैं उसकी हमें जानकारी होना जरूरी है। हमें उस Treatment को ज्यादा फॉलो नहीं करना चाहिए, लेकिन जानकारी होना जरूरी है। तो वो नॉन फार्मेकोलॉजिकल की के रूप में क्या क्या देते हैं, यानी कि इसमें किसी भी टाइप की दवाई की वो एडवाइस नहीं करते हैं। तो क्या क्या बोलते हैं, वेट लॉस करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि ओबेसिटी की वजह से जो मैक्सिमम प्रेशर होता है वो नी जॉइंट्स के ऊपर पड़ता है, इसीलिए वो वेट लॉस के आ, को करने के लिए बोलते हैं। Then physiotherapy करने के लिए बोलते हैं ताकि जो स्टिफनेस है वो जा सके। देन वॉकिंग स्टिक, अब क्योंकि पेशेंट जो है वो डिसेबल हो चुका है, अब उसको चलने के लिए सहारे की जरूरत है, तो डॉक्टर्स उसको वॉकिंग स्टिक का सहारा लेने के लिए बोलते हैं। नी ब्रेसेस बांधने के लिए बोलते हैं ताकि जो जॉइंट्स हैं, जो नी जॉइंट्स हैं उसमें थोड़ी गर्माहट मिल सके उनको, ताकि जो जॉइंट्स हैं उनमें स्टिफनेस से बचा जा सके। And heat and cold therapy का वो यूज करते हैं। इसके अलावा फार्मेकोलॉजिकल्स यानी कि दवाइयों के रूप में वो क्या देते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs का यूज करते हैं, जो कि जगत में आपको सबको पता है कौन कौन सी है ज्यादातर, पैरासीटामोल एंड डाइक्लोफिनेक। इसके अलावा अदर्स जो भी non steroidal anti inflammatory drugs होती है उनका भी वो यूज करते हैं। स्टेरॉइड्स के अंदर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड इंजेक्शंस लगाते हैं, इंट्रा आर्टिकुलर यानी कि जॉइंट के अंदर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के इंजेक्शन लगाते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, इंफ्लामेटरी कंडीशन को ये स्लो करता है। इंफ्लामेटरी कंडीशन को स्लो तो कर देगा, लेकिन जो जॉइंट की डिफॉर्मिटी होने वाली है वो तो होके रहेगी। इसी वजह से इसका भी कोई लॉन्ग टर्म यूज या इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। विस्कस फ्लूइड्स के सप्लीमेंट्स भी ये है जो है ये पेशेंट्स को मुहैया करा मुहैया कराते हैं। क्यों? क्योंकि जो साइनोवियल फ्लूइड होता है वो बहुत ही एक्सेस अमाउंट में लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से जॉइंट स्पेस जो होता है वो नैरो हो जाता है। इसी वजह से विस्कस फ्लूइड के सप्लीमेंट देते हैं। ग्लूकोसामीन या फिर कॉन्ड्रोइटिन प्रोटीन के ये सप्लीमेंट्स देते हैं, क्योंकि ये कार्टिलेज के स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स होते हैं। लेकिन ऐसा देखा जाता है कि लॉन्ग टर्म यूज करने के बाद में भी इनका कोई ज्यादा इफेक्ट नहीं होता है। इसके अलावा जब पेशेंट में बहुत ही ज्यादा एक्सेस अमाउंट में दर्द होता है, टेंडरनेस होती है, पेनफुल कंडीशन होती है, तो एनसेड्स एंड ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के इंजेक्शंस भी कोई काम नहीं करते हैं। देन इन द एंड वो ओपियोइड्स का यूज करवाते हैं, ओपियम डेरिवेटिव्स का यूज करवाते हैं, ताकि पेशेंट को सिर्फ और सिर्फ दर्द से आराम मिलता है, उसकी जो कंडीशन है उसमें कोई आराम नहीं हो पाता है। इसकी वजह से ही सबसे इन द एंड में उनके पास में एक ही इलाज बचता है, टोटल नी रिप्लेसमेंट, यानी कि नी जॉइंट्स जो होते हैं उनके जो डिस्टल पार्ट्स जो होते हैं या फिर जो जॉइंट होता है उनके डिस्टल पार्ट्स को अलग करके आर्टिफिशियल जॉइंट्स को जोड़ा जाता है, ताकि पेशेंट्स में कुछ सालों के लिए एक ये एबिलिटी आ सके कि वो अपने काम आराम से कर सके। तो आशा करता हूं कि आपको OSTEO ARTHRITIS के ऊपर बनाया गया ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस एंड क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शंस में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके उन क्वेश्चंस का जवाब दे सकूं। इसी के साथ ही thank you so much. Please like, share and subscribe Shivatwa Ayurveda. Thank you so much.